Spider-Man No Way Home Movie के अंदर जैसे हमें बहुत कुछ चीजें देखने को मिल जाती हैं हमें वो चीजें सर्प्राइज कर देती हैं बहुत बढ़िया एक मुवी जाती है और फिर हमारे सामने Doctor Strange in the Multiverse of Madness मुवी का ट्रेलर आता है फिर तो लगता है कि यार Marvel तो बहुत ज़्यादा हम पर महरबान हो गए और बहुत बढ़िया बढ़िया कॉंसर्ट हमारे सामने लेकर आने वाला तो इतना इंट्रो काफी है यह बताने के लिए इस फिडियो के अंदर चर्चा किसके होने वाली है तो आज हम बात करेंगे Doctor Strange in the Multiverse of Madness मुवी के बारे में या फिर कहें Doctor Strange 2 यानि उसकी सेकंड मुवी के बारे में यह तकरीबन दो घंटे के आसपास है जैसी मुवी से एक्सपेक्टेशन थी जब जब इसका ट्रिलर देखा तो यार बहुत ज़्यादा उमीदें लगा ली थी सोचा था कि ये भी देखने को मिलेगा वो भी देखने को मिलेगा और इतनी बढ़िया या मुवी जाएगी क्योंकि Spider-Man No Way Home मुवी काफी बढ़िया जाती है और एक सफलता के बाद तो हमें लगता है अब और भी ज़्यादा अच्छी मुवी आने वाली है लेकिन शुरुआत में उता देता हूँ मुवी उमीदों पे बिल्कुल भी खरी नहीं उतरती है कहीं न कहीं हमें निराश करती है ये मुवी मुझे तो काफी ज़्यादा बूरा लगा ये सब चीजें देखकर जो इसके अंदा दिखाया जाता है कैर सबसे पहले इसकी स्टोरी की बात कर लेते हैं आपने इस मुवी का ट्रेलर देखा तो आप इसकी कहानी का अंदा जा बिल्कुल भी नहीं लगा सकते हैं तो कि डिफरंट है काफी ज़्यादा डिफरंट है हमें बस चोटी मोटी चोटी मोटी क्लिप कहीं से उठाकर दिखाए गई गई है उसमें कुछ भी नहीं बताया गया है हमें दिखाया जाते हैं कि डोक्टर स्टेंज जो है मूवी के अंदर वो तो कुछ भी नहीं है तभी तो उसका नाम ट्रेलर रखा गया है मूवी तो भी बागी है मतलब वह वाला यह जो लाइन है वो पिल्कुल सभी फिट बैठती है इस मूवी के ऊपर तो यहां पर जैसा हमें विलन दिखाया जाता है देखो सबसे बड़ी चीज जो मुझे यह लगी कमी के ना तोर पे अगर मैं बात करूँ तो यार इन्होंने विलन दिखाने में बड़ी जल्द बाजी कर दी बहुती असानी से बहुती जल्दी से इन्होंने विलन को हमारे सामने इंट्रडियूस कर दी यार थोड़ा सा जानने के लिए तो आपको मुवी देखनी पड़ेगी इससे जादा अगर मैंने कुछ भी बताया तो सच को स्पोलर मिल जाएगा और यहीं प्रेस्टॉप कर देते हैं आपको जानना तो जैसे मैंने का मुवी जाकर देखो पता चल जाएगा अब बात करें कि मुवी में अ तो भी काफी अच्छा लगेगा वो सर्प्राइज सस्पेंड सा वो है मुझे जब यह मुवी देख रहां तो मेरे अंदर सब्सक्री जानने की इच्छा थी यार इसके अंदर स्पाइडर मैं नो वें हों के तरिके से कुछ ना कुछ हमें देखने को डेफिनिटी मिलेगा भी लगता है fighting sequence जैसे मैंने का जितने भी दिखाएंगे वह काफी ज्यादा पसंद आएंगे इसकी लास्ट की fighting मुझे काफी अच्छी लगी मुझे बहुत ज्यादा वह पसंद आई जैसा जादू डॉक्टर स्ट्रेंज मतलब स्ट्रेंज भीया आँपर करते हैं अपना लग कहीं कहीं पर तो ऐसा था कि यह movie lag कर रही है मैं literally बैठकर उबासी ले रहा हूं यह movie जब मैं देख रहा था कुछ-कुछ scene तो ऐसे थे कुछ एक आदे मितलब उससे भी ज्यादा उस सीन थे तो वहाँ पर मुझे लग रहा था यह क्यो दिखा रहे हूं इसका मतलब क्या बन लेकिन वह इतना कुछ वह दिखा देते हैं कि हम उससे नहीं हो पाते हैं सच में बहुत चीज़ें इसमें हैं देखने हैं लेकिन वह connection उनसे हमारा नहीं बन पाता है जिस कारण हमें वीक स्टोरी लगने लग जाती है फिर इसके बाद जैसे इसमें विलन का जो मोटीव दिख बैटर रीजन हो सकता तो और रीजन होता तो काफी जादा इसे connect हम हो पाते हैं वहां पर वो चीज़ें नहीं देखने को मिली दूसरा यहां पर तीसरी यहां पर जो डॉक्टर स्टेंज भई हैं उनके खास जादू के movement यहां पर नहीं है यार वो मुझे लगा कि बहुत ब fight कह सकते हैं या फिर sound जो fight कह सकते हैं जो भी इसने मतलब इस fight को लिखा है मतलब जैसे भी creativity को आगे लेके आएं वह मुझे बहुत जादा पस्ना है लिटरली मुझे बहुत अच्छा लगा है वह concept मतलब वह देखकर कैसे उन्होंने कोई अपनी color का कैसे use कर सकते हैं जब आ आपको और जादा interest create कर देता है तो मुझे यह सब चीजें अच्छी लगी है नेगिटिव चीजों के बारे में आपने आपको मैंने आप लोगों को बता दिया है तो मेरी तरफ से तो इस movie को मैं देना चाहूंगा six out of ten अगर आप लोगों ने movie देखिए तो please comment कर देना कि आ आप झाल को ऑपकला उृटी है काफी जादाह में है क्या सुनिह देख पारे हम सु Carryव ब्यू लगता है कि लगत है टे डबलबल टीजेंट मुझे अशीयं बहुत अच्छी सैंचść में तो बस साच के लिए तना रखते हैं तैंक्स वेडियो में जाहिंट